जय हिंद दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही अर्जेंट है, इसलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में बिल्कुल भी बकवास नहीं होगी, सीधे काम की बात होगी। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे GMC Nagpur group D class 4 की जो वैकेंसी निकाली गई थी उसके सिलेबस के बारे में। दोस्तों इससे संबंधित एक वीडियो मैंने बनाया था जो कि ऑलरेडी मेरे चैनल में पहले पब्लिश हो चुका है। जिन लोगों ने अभी तक नहीं देखा है वो वीडियो एक बार जाके देख लें, जिससे आपको इस नोटिफिकेशन संबंधित सारे डाउट्स दूर हो जाएंगे। अब दोस्तों बात आती है इसके सिलेबस के बारे में, क्योंकि दोस्तों इसके सिलेबस संबंधित बहुत सारे कमेंट आ रहे थे मेरे पास कि सर इसका सिलेबस या फिर प्रीवियस ईयर का पेपर कहीं से अरेंज हो जाए तो उसको करके हमें प्रोवाइड कराइए, जिससे एक आइडिया लगाया जा सके कि इसमें किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इसका एग्जाम किस प्रकार से होता है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैंने आपके दोनों काम कर दिए हैं। पहला इसके सिलेबस के बारे में आपको जानकारी दे रहा हूँ, उसके साथ ही साथ दोस्तों प्रीवियस ईयर का जो पेपर है वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो उसमें किस प्रकार के क्वेश्चन आए थे, क्योंकि मेरे पास प्रीवियस ईयर का पेपर भी आ चुका है, ठीक है। तो दोस्तों वो भी मैं आपको आगे दिखाने वाला हूँ, इसलिए दोस्तों बिना वीडियो को स्किप किए हुए इस वीडियो को स्टार्टिंग से देखें। तो दोस्तों जीएमसी नागपुर द्वारा ग्रुप डी क्लास 4 के पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई थी, जिसमें टोटल पोस्ट 680 है, मतलब 680 पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई थी और एक क्लास 4 की वैकेंसी थी। इसमें क्वालिफिकेशन 10वीं पास मांगा गया था, ठीक है। और ये दोस्तों महाराष्ट्र सरकार द्वारा निकाला गया था, महाराष्ट्र स्टेट के लिए, तो ये महाराष्ट्र स्टेट के बच्चों के लिए वैकेंसी थी, ठीक है। मैं पहले आपको बता देता हूँ। और इसमें सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें तो इसमें सबसे पहले हमारा रिटन टेस्ट होगा, उसके बाद इंटरव्यू होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और सबसे लास्ट में मेडिकल टेस्ट होगा। दोस्तों इस वैकेंसी के लिए ऑलरेडी पहले से ही मतलब 30 दिसंबर से फॉर्म ऑनलाइन माध्यम से स्टार्ट हो चुके हैं। जो लोग अप्लाई करना चाहते हैं तो आशा करता हूं उन लोगों ने अप्लाई कर दिया होगा या फिर समय रहते ही अप्लाई कर देंगे। और दोस्तों इस फॉर्म को अप्लाई करने की लास्ट डेट है 20 जनवरी 2024। तो आप लोग 20 जनवरी का वेट ना करें, आप लोग 14 से 15 जनवरी तक इस वैकेंसी के लिए एप्लीकेशन कर देना अगर आप लोग करना चाहते हैं तो। अब आगे हम लोग इसमें बात करेंगे इसके एग्जाम पैटर्न की। तो दोस्तों इसमें सबसे पहले हमारी मराठी लैंग्वेज पूछी जाएगी और इंग्लिश, जीके जीएस और मैथ रीजनिंग, ठीक है। इन चार सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें सभी सब्जेक्ट से 25-25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। टोटल 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और एक क्वेश्चन आपका 2 नंबर का होगा। तो टोटल मतलब 100 क्वेश्चन हो गए और एक क्वेश्चन 2 नंबर का, तो मतलब 200 नंबर के आपके सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और इस एग्जाम के लिए दोस्तों आपको 2 घंटे का समय दिया जाएगा, मतलब 120 मिनट का समय दिया जाएगा। तो इस टाइम पीरियड में आपको सारे क्वेश्चन क्वेश्चन अटेंड करने हैं और उनके आंसर देने हैं। दोस्तों इस परीक्षा में अभी तक कोई निगेटिव मार्किंग की जानकारी नहीं है, मैंने काफी जगह सर्च किया है तो शायद इस वैकेंसी में निगेटिव मार्किंग नहीं है। और दोस्तों आपका जो एग्जाम मोड की बात करें, आपका जो एग्जाम होगा वो सीबीटी मोड पर होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, ठीक है। और ये ऑनलाइन माध्यम से कराया जाएगा। और दोस्तों आपका जो एग्जाम पेपर होगा ये मल्टीपल टाइप के क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, वस्तुनिष्ठ प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और ये इंग्लिश और मराठी भाषा में आपका क्वेश्चन पेपर आएगा। दो भाषाओं में आपका क्वेश्चन पेपर आएगा, इंग्लिश या फिर मराठी भाषा में। तो आप जिस भी भाषा में कंफर्टेबल हैं आप उस भाषा को चूज कर सकते हैं। अगर आप मराठी में कंफर्टेबल हैं तो मराठी चूज कर लीजिए, अदरवाइज आप इंग्लिश को चूज करना चाहते हैं तो आप इंग्लिश भी चूज कर सकते हैं। ठीक है, इस चीज को आप लोग बिल्कुल ध्यान रखना। और दोस्तों सबसे मुख्य बात आप लोग ध्यान रखना, इस परीक्षा में अगर आप मेरिट में बने रहना चाहते हैं, आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस या फिर एससी एसटी, ठीक है, आप मेल हैं या फीमेल है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, आपको मिनिमम 45% नंबर लाने पड़ेंगे। ठीक है, अगर आप लोग मेरिट में रहना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपका नाम मेरिट में आए, ठीक है, तो आप लोग मिनिमम 45% नंबर रिटर्न में लेके आए, तभी आप मेरिट लिस्ट में रहेंगे। ठीक है, अदरवाइज आपको वहीं से बाहर कर दिया जाए। अब दोस्तों इसमें हम चार सभी सब्जेक्ट्स के टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे कि कौन कौन सब्जेक्ट से कौन कौन से टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये दोस्तों जो जानकारी मैं आपको दे रहा हूं ये प्रीवियस ईयर के पेपर के अनुसार है, क्योंकि अभी रिसेंटली जो वैकेंसी निकाली गई है इससे संबंधित अभी सिलेबस नहीं आया है। तो दोस्तों जो लोग तैयारी करना चाहते हैं तो उनको, उनको एक मोटा मोटा आइडिया लग जाएगा, तो वो लोग अपना तैयारी में भी से लग जाएं। बाकी जब इस वैकेंसी का ऑफिशियल सिलेबस आ जाएगा तो उसके बारे में भी मैं आपको सूचना दे दूंगा। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इंग्लिश में, तो one word substitution, idiom and phrases, verbal comprehension type passage आएगा, फिल इन द ब्लैंक्स आएंगे और antonyms and synonyms, errors correction, active and passive, spot error, synonyms and homonyms, sentence structure और sentence completion, spelling test, prepositions, joining sentence और transformation, sentence arrangement and substitution. तो दोस्तों ये आपका हो गया इंग्लिश का सिलेबस। अब हम लोग बात करते हैं रीजनिंग की कि कौन कौन से टॉपिक है जिनसे रीजनिंग में क्वेश्चन पूछे गए थे। तो दोस्तों theme detection, statement conclusion, cause and effect, statement argument, logical deduction, number series, letter symbol series, verbal classification, essential part, artificial language, matching definitions, making judgement, verbal reasoning, logical game, logical problems, analysing arrangement, sentence and assumption, the cause of action. ठीक है, तो ये टॉपिक्स है रीजनिंग के लिए जिनसे पिछले साल क्वेश्चन पूछे गए थे। अब हम लोग बढ़ते हैं जीके जीएस की तरफ। General science, current affairs, river संबंधित, लेक एंड सी से संबंधित और famous place in India, tourism, artist, environment issues, sports, Indian history और Indian parliament, famous day and dates, Indian polity, famous books and authors, Indian economy. तो दोस्तों ये पार्ट हो गया जीएस जीके का, जहां से क्वेश्चन पिछले साल पूछे गए थे। अब बात आती है मैथ में, तो arithmetic, reasoning, clock and calendar, sentence, argument, alphabets, states, eligibility test, direction और data sufficiency, themes and detection, pie chart, case test, number system, time and work ratio and proportion, age, compound and interest, train और बोट से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे, volume and surface, coding and decoding. दोस्तों ये हो गया आपका मैथ का पार्ट जहां से क्वेश्चन पिछले साल पूछे गए थे। अब दोस्तों बात आती है कंप्यूटर से, तो दोस्तों ये कंप्यूटर का पार्ट आपका शायद जीके जीएस के साथ ही अटैचमेंट रहेगा, ठीक है। तो concept of memory, MS Excel, computer system, MS Word, input output, MS PowerPoint और विंडो। तो दोस्तों ये वो टॉपिक्स हैं जिनसे पिछले साल क्वेश्चन इस परीक्षा में पूछे गए थे, ठीक है। अब दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि प्रीवियस ईयर का आपको पेपर कहां से मिलेगा। तो दोस्तों इस वैकेंसी, जब ये वैकेंसी 2022 में निकाली गई थी तो उस साल का आपका जो प्रीवियस ईयर का पेपर है उसकी पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। उसके लिए आपको मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना होगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप लोग वहां जाइए, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए। मैं टेलीग्राम चैनल पे इस वीडियो के साथ ही प्रीवियस ईयर के जो पीडीएफ्स है वो सारे डाल दूंगा, तो वो आप लोग देख लेना। प्लस ये जो सारे आ, सभी English, reasoning, GK, GS, math, computer, इन सभी के जो ये पार्ट्स हैं इनके भी स्क्रीनशॉट्स डाल दूंगा। तो जिन लोगों को प्रॉब्लम हो रही है इंग्लिश भाषा में समझने में, तो वो लोग उसको गूगल ट्रांसलेटर में जाकर मराठी भाषा चेंज चूज कर लें और वहां से जाके चेंज करके इसके सारे टॉपिक्स देख सकते हैं, ठीक है। तो इतना दोस्तों मैंने आपके लिए किया है। अब आगे आप लोगों का नैतिक कर्तव्य है, आप लोग मेरा सपोर्ट करते रहें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और मेरे साथ जुड़े रहें और मेरा सपोर्ट करते रहें। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, जल्दी मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।